Welcome to Study Channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. EMRS यानी एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल में शिक्षक भर्ती आई हुई है। TGT के लिए आवेदन हो रहे हैं, साथ ही साथ हॉस्टल वार्डन की भी भर्ती है। अब यहाँ पर आपको पता ही होगा कि TGT की जो एलिजिबिलिटी होती है इसमें ग्रेजुएशन मांगा जाता है संबंधित विषय में और B.Ed मांगा जाता है, साथ ही साथ यहाँ पर CTET का पेपर टू पास मांगा गया है। 18 अगस्त फॉर्म भरने की लास्ट डेट है। फॉर्म भरने की फ़ी TGT के लिए पंद्रह सौ रुपये है, हॉस्टल वार्डन के लिए एक हज़ार रुपये है। लेकिन यहाँ पर दोस्तों कुछ ऐसे पद हैं जहाँ पर आप बिना B.Ed और CTET के भी फॉर्म भर सकते हैं, तो आपको उन पदों के बारे में जानकारी यहाँ पर मिलेगी। वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। बाकी फॉर्म कैसे भरना है EMRS का, इस पर मैंने पूरा डिटेल में वीडियो बनाया हुआ है। आप हमारा EMRS का प्लेलिस्ट जाकर देख सकते हैं, जो भी जानकारी होगी आपको यहीं पर मिल जाएगी। पदों के संख्या की बात करें तो TGT के कुल पाँच हज़ार छः सौ साठ पद हैं और हॉस्टल वार्डन मेल के तीन सौ पैंतीस, हॉस्टल वार्डन फीमेल के तीन सौ चौंतीस, टोटल छः हज़ार तीन सौ उनतीस पदों पर ये भर्ती निकली हुई है। अब यहाँ पर ये TGT के मेन जो सब्जेक्ट हैं वो हैं, इनके लिए तो ग्रेजुएशन, B.Ed और CTET चाहिए ही चाहिए। लेकिन कुछ ऐसे पद हैं जहाँ पर आप बिना B.Ed और CTET के फॉर्म भर सकते हैं, तो वो कौन से पद हैं बात करते हैं। तो बढ़ते हैं हम लोग सीधे सीधे एलिजिबिलिटी की तरफ, जहां पर क्वालिफिकेशन के बारे में जानकारी दिया गया है। तो देख सकते हैं दोस्तों कि TGT English, Hindi, third language, mathematics और सोशल साइंस, इन पदों के लिए जो क्वालिफिकेशन है वो ग्रेजुएशन है। इसके साथ साथ आप देखेंगे तो B.Ed है और CTET पेपर टू है। अब इसके आगे जब आप बढ़ेंगे तो आपको ऐसे पद दिखेंगे जहां पर B.Ed और CTET की आवश्यकता नहीं पड़ती है। सबसे पहले यहाँ पर है TGT म्यूज़िक। अब यहाँ पर अपर एज लिमिट भी हम लोग देख लेते हैं, पैंतीस साल है अपर एज लिमिट। वहीं पर S C S T O B C को रिलैक्सेशन मिलेगा एज पर गवर्नमेंट रूल, और EMRS एम्प्लॉय के लिए अपर एज लिमिट है पचपन साल। अब TGT म्यूज़िक की जो एलिजिबिलिटी है दोस्तों ये है कि आपका बैचलर्स डिग्री यदि है म्यूज़िक में तो आप सीधे सीधे एलिजिबल हैं, इसके लिए ना B.Ed की आवश्यकता है और ना CTET की आवश्यकता है, ठीक है। फिर आप देखिए TGT आर्ट के लिए एज लिमिट सबके लिए सेम है। TGT आर्ट की एलिजिबिलिटी की बात करें तो यदि आपका डिग्री है यानी ग्रेजुएशन है फाइन आर्ट में या क्राफ्ट में तो आप एलिजिबल हैं, B.Ed की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, CTET की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। या फिर यदि आपका B.Ed डिग्री ही है फाइन आर्ट में तो भी आप एलिजिबल हैं। तो ये हो या फिर ये हो, आप एलिजिबल रहेंगे, ठीक है, CTET की आवश्यकता कहीं भी नहीं पड़ेगी। इसके अलावा TGT फिजिकल एजुकेशन की भी भर्ती है, यहाँ पर भी CTET B.Ed नहीं लगता है। आपका ग्रेजुएशन यदि है फिजिकल एजुकेशन में, जिसे बीपीएड कहा जाता है, तो आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। TGT लाइब्रेरियन की भर्ती है दोस्तों, काफ़ी अच्छी भर्ती है, बहुत लोग इसका इंतज़ार करते हैं, काफ़ी लोगों ने ये कोर्स कर रखा है, तो वो यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। TGT लाइब्रेरियन की एलिजिबिलिटी है क्या?
तो डिग्री यदि आपका है लाइब्रेरी साइंस में तो आप एलिजिबल हैं, या फिर आपने ग्रेजुएशन किया है with one year diploma in library तो आप एलिजिबल हैं, CTET B.Ed की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और यहाँ पर जो हॉस्टल वार्डन की वैकेंसी है, यहाँ पर दोस्तों यदि आपके पास सिंपल ग्रेजुएशन है, B A, B S C, B com, B tech कुछ भी आपने किया है, ग्रेजुएशन आपका है, तो आप हॉस्टल वार्डन के लिए फॉर्म भर सकते हैं। तो देख सकते हैं सिंपल बैचलर्स डिग्री है तो आप एलिजिबल हैं, या फिर four year integrated degree course है रीजनल कॉलेज वाला तो भी आप एलिजिबल हैं। तो ये कुछ ऐसे पद थे जहां पर CTET B.Ed की आवश्यकता नहीं है, आप एलिजिबल यदि हैं तो फॉर्म भर सकते हैं। अपर एज लिमिट में जो छूट है वो यहाँ पर है। तो ये रही दोस्तों कुछ महत्वपूर्ण जानकारी आप लोगों के लिए। बाकी एग्जाम पैटर्न वगैरह पर मैंने डिटेल में वीडियो बनाया हुआ है, आप EMRS की प्लेलिस्ट जाकर देख सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको सारी जानकारी मिलती रहे। Thanks for watching.